नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज हम देखते हैं वर्णमाला। वर्णमाला के बारे में हम जानेंगे थोड़ा सा तथ्य, उसके बाद क्वेश्चन उस पर आधारित करेंगे। यह आगामी आपके uttar pradesh police जो कि उसके सिलेबस में है वहाँ पे, और आगामी आपका किसी भी exam के लिए महत्वपूर्ण है जहाँ पे हिंदी vyakaran का यह चैप्टर आता है वर्णमाला। तो शुरू करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को पूरा देखिए। देखिए इसमें क्या होता है कि तथ्यों को याद करिए। ह्रस्व स्वर में अ, ई, उ और री आता है। मूल स्वर में अ, ई और री आता है। मूल स्वर ह्रस्व और दीर्घ, दीर्घ में क्या आएगा आपका आ, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सब आपका दीर्घ में आता है। मूल स्वर भी और ह्रस्व स्वर मूल स्वर एक ही है। आगत स्वर आ है, आ मतलब आ, डॉक्टर वाला आ, वो जो लगा रहता है डॉक्टर के ऊपर। अग्र स्वर आपका क्या है, ए, ई, ए, ए। मध्य स्वर अ है, यहाँ पे मतलब छोटा ही बड़ा ही दोनों है अग्र स्वर में। पश्च स्वर आपका आ, उ, बड़ा उ, ओ, औ और आ है। समृद्ध स्वर आपका ई और उ है। अर्ध समृद्ध आपका आ, मतलब असमृद्ध आपका बड़का ई और बड़का ऊ है। अर्ध समृद्ध आपका छोटा ई बड़ा ऊ। विवृत आपका आ, ऐ, औ है। अर्ध विवृत आपका ए, अ, ओ और अ है। hindi varnmala में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है, 52 यानी बावन। hindi varnmala में मूलतः स्वरों की संख्या कितनी है, ग्यारह है, क्योंकि अंग और अह उसमें नहीं आता है, यह अयोगवाह में आता है। कुल व्यंजनों की संख्या इकतालीस है। hindi varnmala मूलतः व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या सत्ताईस है। अंतस्थ व्यंजनों की संख्या चार है। ऊष्म व्यंजन भी चार है। आगत व्यंजनों की संख्या दो है। संयुक्त व्यंजनों की संख्या चार है। क वर्ग में जैसे क ख ग घ अंग आता है। च वर्ग में च छ ज झ ञ आता है। ट वर्ग में ट ठ ड ढ अ आता है, ठीक है। और यह अ और ढ जो पढ़ना और लड़ना में आता है वो अलग है आपका। त वर्ग में ध्वनिया त थ द ध न आता है। प वर्ग में प फ ब भ म आता है। अंतस्थ में आपका य र ल व आता है चार। अर्धस्वर में य व आता है। लुंठित में आ र आता है। पार्श्विक व्यंजन में ल आता है। ऊष्म संघर्षी में आपके तीनों प्रकार के स, सड़क स, बड़का स और षटकोण स। इसके बाद हरवा ह, ह। द्विगुण या फिर उत्क्षिप्त व्यंजन में आपका ड़ और ढ आता है, जो पढ़ना और लड़ना में बीच में लगा रहता है। लड़ना पढ़ना तो ड़ और ड़, ड़ और ढ। स्पर्श व्यंजन क वर्ग से प वर्ग तक है तथा द्विगुण व्यंजन ड़ और ड़ है, ड़ और ढ। अघोष व्यंजन प्रत्येक वर्ग के पहला और दूसरा है, उसे अघोष कहते हैं। जैसे कि क, मतलब कि प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा क ख, तो उसी प्रकार से।
क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ। और सघोष में प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा है, तीन, चार, पाँच। जैसे कि ग, घ, अंग, क, ख, अघोष, ग, घ, अंग, सघोष। अल्प प्राण में प्रत्येक वर्ग में प्रथम, तृतीय और पाँच, मतलब एक तीन पाँच, मतलब ये एक तीन पाँच अल्प प्राण है। इसमें इसको बोलते समय प्राण मतलब जो हमारी ऊर्जा है कम लगती है, जैसे क ख अंग एक तीन पाँच, जबकि क के बाद ख बोलोगे तो ज़्यादा लगेगा, क ख क ख, ज़्यादा ऊर्जा लग रहा है ना ख में, तो इसलिए यह आपका अल्प प्राण है, जबकि आपका दूसरा और चौथा महाप्राण है। तथा उष्म व्यंजन भी जो तीनों प्रकार के स है और ह, वह भी आपका महाप्राण है। नासिक के व्यंजन जैसा कि जानते हैं कि सभी वर्ग का पांचवा अक्षर अंग, य, ण, न और म। कंठ व्यंजन क वर्ग को कहा जाता है। च वर्ग आपका तालव्य व्यंजन है, यानी कि तालु से आता है, मूर्धा से आता है मूर्धन्य व्यंजन। ट वर्ग वाला ट ठ ड ड ड़, दंत व्यंजन त थ द ध न आपका आता है त वर्ग वाला। ओष्ठ व्यंजन प फ ब भ म यह आता है। और जानते हैं कंठ वाला क ख ग घ, तालु वाला च छ ज झ, मूर्धन्य वाला ट ठ ड ढ वाला, तन दंत वाला त थ द ध, ओष्ठ वाला प फ ब ब। वर्ष से, वर्ष से याद रखिए सरला से या फिर सरल से, वर्ष से सरल से स र और ल। और इसके बाद स्वर तंत्री व्यंजन आपका ह है। स्वर तंत्री व्यंजन, दंतोष्ठ व्यंजन दांत और ओठ दोनों से आता है वह। उसके बाद वह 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 दांत और ओठ। स्वर स्वर यंत्री व्यंजन कौन सा है? ह है। छत्री छ जो है वर्ण किसका योग से बना है? तो क और स के योग से बना है। सरकोट सा। कौन सा वर्ग उच्चारण की दृष्टि से कौन सा दंत नहीं है? तो ट नहीं है। क उच्चारण की दृष्टि से क्या है? तो कंठ है। वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं हो सकते उसे क्या कहते हैं? तो वर्ण कहते हैं। कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? क ख ग अंग ए ऐ ऐ ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? तो कंठ तालाब है। अयोग वर्ण कौन है? अंग अह। अपोषण वर्ण कौन सा है? तो स महाप्राण। हिंदी की स ध्वनि है तालाब है। अघोष महाप्राण है। तालु है, अघोष है, महाप्राण है। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन जरूर देखिए, क्वेश्चन देखेंगे तभी तो आएगा समझ में पूरा। प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार से है? तो ल आपका क्या है? पार्श्विक है। कौन सा शब्द अमात्रिक है? तो कलरव अमात्रिक है, बाकी सब में आपका मात्रा है। कौन सा महाप्राण है? तो आपका थ महाप्राण है। हिंदी शब्दकोश में अंग और अह क्या है? तो यह अंग व अह किस वर्ण के साथ आता है? तो अ के साथ आता है, पता ही है। और अयोग वह है, यह भी याद रखिए। छत्री छ किससे किससे मिलकर बना है? तो क और स से। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई, सार्थक लघुत्तम इकाई आपका ध्वनि है। कौन सा वर्ण अल्प प्राण व्यंजन है? तो आपका च है, अल्प प्राण है। कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? तो स्पर्श व्यंजन नहीं है तो आ, आपका य नहीं है। य र ल व ये सब नहीं आता है। क से लेके प वर्ग वाला आता है। य र ल व व्यंजनों को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं आपका अंतस्थ व्यंजन। कौन दंतव्य वर्ण कौन सा, दंतव्य वर्ण कौन सा है? त, त वर्ग वाला। घ का उच्चारण स्थान कहाँ है? तो कंठ है, क ख ग घ। अर्धस्वर क्या कहलाता है? तो यह आपका अर्धस्वर है, इसमें से मतलब छाटना है। महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित होती हैं? तो दूसरा और चौथा। hindi varnmala में उष्म व्यंजन कौन सा है? तो तीनों प्रकार का स और ह, तीनों प्रकार का स और ह। इसके बाद hindi के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को कहते हैं क्या? अघोष। वो कौन वर्ण ओष्ठस्य नहीं है? तो आपका आ ओष्ठस्य नहीं है, जबकि म उ ब ओष्ठस्य है। अल्पप्राण ध्वनियों के समूह कौन है? तो अल्पप्राण में आपका च छ नहीं आएगा, फिर च ज और च ज और प्र, च ज और इया, च छ ज ज इया, एक तीन पाँच, एक तीन पाँच आपका अल्पप्राण है। जमाई का आ रहा है यार, जमाई क्यों आ रहा है? वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है तो आकाश नहीं होता है। कौन वर्ण घोष नहीं है? तो त घोष नहीं है, बाकी र अ और ड आपका घोष है। किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाए तो स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनियों को अनुसार कहते हैं। किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो रिवाज में नहीं है, बाकी कृष्णा कृपा और दृष्टि में री है। कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो कंठ आपका कंकोष्ठ है, कंठोष्ठ है, मतलब कंठ और ओठ दोनों से है। थोड़ा सा और है, घबराने की बात नहीं है। ओठ निम्नलिखित में कौन ओष्ठ ध्वनि नहीं है? तो मतलब कि च नहीं है, क्योंकि च आपका तालू वाला है, तालू वाला है, ठीक है, तो च नहीं, बाकी आपका प फ ब ब है। hindi की तालव्य ध्वनियाँ कौन सी है? तो वही आपका आ गया च वर्ग वाला। कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? तो इसमें आपका त वर्ग मतलब कि त अल्प प्राण है, एक तीन पाँच। hindi के स्पर्श घोष महाप्राण दंत व्यंजन ध्वनि कौन सी है? तो आपका थ है, थ थ थ। hindi की स्पर्श घोष महाप्राण ओष्ठस्य व्यंजन ध्वनि कौन सी है? तो भ है। कौन सा स्वर समृद्ध है? समृद्ध आपका ई है, ठीक है, छोटका ई। hindi की ब ध्वनि क्या है? तो ये ओष्ठस्थ ध्वनि है। hindi की ध्वनि ओष्ठस्थ है। दंत ध्वनि है में से दंत ध्वनि कौन सी है? तो त है। निम्नलिखित ध्वनियों में कौन सा दंतोष्ठ है? तो आपका यहाँ पे द है। कौन सा मूर्धन्य ध्वनियों का है? तो यह मूर्धन्य ध्वनियों का कौन सा है? तो एक मिनट, मूर्धन्य ध्वनियों का कौन सा है? Two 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 two, मूर्धा से कौन है? ट वर्ग वाला है। आगे है स, बड़ा स वाला जो है श श श। स ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो यह तालु से आता है। कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? पार्श्विक का मतलब कि ल, ठीक है। कौन सा पश्च स्वर है? तो इसका मतलब कि आपका पश्च स्वर है। भारत की सबसे छोटी भाषा की सबसे छोटी इकाई बस कर दिया तो वर्ण होता है, वर्ण होता है, ठीक है। वर्णमाला ध्वनि नहीं दिया, नहीं ध्वनि भी हो जाता। वर्णमाला कहते हैं शब्द समूह को या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को, तो व्यवस्थित समूह को कहते हैं, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो क और ख, क और वाला। हिंदी के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन सी है? तो आपका यही है ड़, ड़ और ढ। अल्प प्राण, निम्नलिखित में अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? तो अल्प प्राण क और ग है, एक तीन पाँच, सभी वर्गों का एक तीन पाँच। नासिक के व्यंजन कौन सा है? तो यह आपका नासिक है। ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? तो यह आपका कंठ और तालु कहलाते हैं, कंठ और तालु दोनों से। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन सा है? तो अयोगवाह वर्ण आपका अंग और अह है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।